आपने एकसर किसी गाड़ी को रोकने की बाद सोची होगी तो आपकी दिमाग में बस एक ही सवाल आया होगा कि ब्रेक मारो और गाड़ी रुख जाएगी पर कि आपको पता है फाइटर जेट को जब कभी समुद्र में एर क्राफ्ट केरियर पर लेंड कराए जाता है तो पाइलेट ना ही ब्रेक मारता है और ना ही जेट की रफतार को कम करता है लगभग धाई हजार किलोमीटर परती घंटे की रफतार से उस सिप पर लेंड करा दे जो इस वायर में फस जाता है और प्लेन रुख जाता है पर जब वायर हुक में नहीं फस था तो प्लेन की रफतार कम नहोने के कारण ये विमान फिर से उडान भर लेता है और आगे बढ़ जाता है अगर वहीं विमान की स्पीड को कम करके उतारा गया और हुक वायर में नही फसा तो ये विमान सीधा समुन्दर में चला जाएगा